Good morning Chutput, how are you? I hope all of you fine. चलो फिर से मैम अगेन आ चुकी हैं और हम लोग फिर से थोड़ा पढ़ाई करेंगे, है ना? तो चलिए पहले मैम इंग्लिश में क्या लिखना सिखाएंगी आपको। पहले हम लोग इस फिलअप को कंप्लीट करेंगे, then उसके बाद जो लेटर लिखना है उसे हम लोग लिखेंगे, है ना? तो चलिए हम लोग इस फिलअप को पहले फिल करते हैं। फिलअप यानी क्या होता है बेटा, आपको तो मालूम है। फिल यानी वहां पे भरना, फिल मीन्स होता है भरना, है ना? तो जो खाली स्थान है उसको हमें भरना है, यानी जहां जहां पे डैश है वहां पे वो लेटर मिसिंग है, तो हमें उसे भरकर रो को कंप्लीट करना है, है ना? तो उसे ही फिलअप कहते हैं। तो चलिए पहले हम लोग इस फिलअप को कंप्लीट करते हैं। तो ए के बाद हमें यहाँ क्या लिखना है, बी, जो कि मैं लिखते आती हूँ और आपको बताते आती हूँ, और आप सोचेंगे कि रोज़ मैम एक ही जैसा क्यों देती हैं। तो बेटा रोज़ रोज़ आप लोग का डेली एक एक जो है लेटर बढ़ते जाता है, और मैं इस तरह से इसलिए फिलअप देती हूँ ताकि आपका जो है ए टू जेड जिसे अल्फ़ाबेट कहते हैं वो हमेशा रिवाइज होता रहे और आप नहीं भूले। इसलिए मैं आपको एवरी डे इस तरह फिलअप देती रहती हूँ ताकि आप इसे अच्छी तरह से समझ सके, लर्न कर सके और लिख सके, है ना? तो ए, ए के बाद बी, सी के बाद हमें क्या लिखना है, डी, तो मैंने यहाँ पे डी लिखा। ई के बाद हमें यहाँ क्या फिल करना है, एफ, जी के बाद हमें क्या फिल करना है, तो हमने यहाँ पे एच लिखा। आई के बाद क्या होता है, जे, तो मैंने यहाँ पे जे लिखा। के के बाद बेटा क्या होगा, एल, तो मैंने यहाँ पे एल लिखा और एम मैंने यहाँ लिख ही दिया है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैम ने इस फिलअप को एम तक ही क्यों किया, तो इतने दिनों में तो आप जान ही गए होंगे बेटा कि जितनी लेटर मैं पीछे पढ़ाती जाती है, यानी रिव्यू, जो वीडियो में बताते जाती हैं प्रीवियस वीडियो में, उसी को मैं ऊपर कंप्लीट करते जाती हूँ। अगर मैं एक साथ ए टू जेड दे दूंगी तो मैंने आपको पढ़ाया ही नहीं, बताया ही नहीं, तो आप समझ नहीं पाओगे। इसीलिए जो मैम आपको पढ़ाते जाती हैं और लिखना बताते जाती हैं उसी को मैम यहाँ पे रिपीट करवाती है, है ना? तो अब एम के बाद हमें लिखना है एन। तो एन जो है बेटा पहले हम लोग एक कैपिटल लेटर में लिखेंगे, है ना, जो कि बहुत ही सिंपल है। टू लाइंस पहले आप slant, uh, sorry, standing line, uh, draw करोगे और यहाँ से एक स्लैंटिंग लाइन मिलाते हुए, है ना। तो ये हो गया आपका एन जो कि कैपिटल लेटर में है। बट हमें अब क्या लिखना है, स्मॉल लेटर में लिखना है। तो हमें स्मॉल लेटर लिखने के लिए एन कैसे लिखना है, पहले आप एक लाइन छोटा सा ड्रॉ करोगे, मिडिल लाइन से स्टार्ट करोगे और ऐसे टर्न, छोटा सा टर्न करोगे, है ना। जैसे एम में टू टाइम्स होता है तो एन में वन टाइम्स ही करोगे, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा, स्मॉल लेटर का एन। ओके, फिर से देखो बहुत ही सिंपल है। मिडिल लाइन से एक लाइन ड्रॉ करोगे, नीचे नहीं जाना चाहिए, यानी इस लाइन से ये लाइन तक बाहर नहीं निकलना चाहिए। और हमें इस तरह से टर्न करना है। छोटा सा इसका एक यू शेप में उल्टा यू शेप बनाना है। तो ये क्या हो जाएगा? स्मॉल लेटर का एन ठीक है? बहुत ही इजी और सिंपल है एन लिखना। तो इस तरीके से आप अपनी बेटा इंग्लिश की कॉपी में इसे लिखकर कंप्लीट करोगे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हिंदी में। तो हम लोग हिंदी में आज बेटा क्या लिखेंगे? मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में I think छोटा ओ लिखना सिखाया था, है ना? आज हम लोग क्या लिखेंगे? बोलिए, छोटे ऊ के बाद क्या आता है? यस बड़ा ऊ। तो हम लोग चलिए लिखते हैं। तो सेम उसी प्रोसेस में होगा बेटा, जैसे आप थ्री लिखते हो, वैसे ही थ्री के जैसा ही आपको लिखना है बट हमें बड़ा ऊ लिखना है तो बड़ा ऊ लिखने के लिए हमें इसकी छोटी सी टेल यहाँ पे निकाल देनी है, इस तरीके से, है ना? तो ये क्या कहलाएगा बेटा? बड़ा ऊ, है ना? छोटा ऊ में टेल नहीं होता है, देखो, इसका टेल है क्या? नहीं है ना? बट जब हम बड़ा ऊ लिखेंगे तो उसका एक टेल निकलना चाहिए, तभी ये बड़ा ऊ कहलाएगा। तो बहुत ही सिंपल है, आप थ्री जैसा लिख लोगे और इसके मिडिल से एक इसकी छोटी सी पूंछ यानी इसकी टेल निकाल दोगे इस तरीके से। तो ये क्या कहलाता है? बोलिए, ये जो मैंने लिखा इसको क्या कहते हैं? बड़ा ऊ, है ना? तो इस तरीके से आप भी अपनी हिंदी की कॉपी में इसे लिखकर कंप्लीट करोगे। हिंदी जब भी होता है लिख, लिखा लिखोगे बेटा तो टू लाइंस को आप लोग टच करते हो लिखोगे। इससे क्या होगा, इक्वल जो है बहुत ही इक्वल लिखोगे और हैंड राइटिंग जो है वो आपका नीट और क्लीन और ब्यूटीफुल दिखेगा, है ना? तो आप जब भी कोशिश करो, जैसे इंग्लिश आप लोग लिखते हो थ्री लाइंस को टच करते हुए, उसी तरह हिंदी भी आप टू लाइंस को टच करते हुए लिखोगे। तो पहले से ही आप लोग अगर आदत डाले रखोगे, हैबिट डाले रखोगे, तो आपकी हैंड राइटिंग स्टार्टिंग से ही बहुत अच्छी रहेगी, है ना? चलिए अब हम लोग मैथ्स में चलते हैं। मैथ्स में मैंने क्या दिया है, देखिए मैंने यहाँ पे दो फिलअप दिए हैं, तो उसे हमें कंप्लीट करना है। तो 61 के बाद क्या आता है, सिक्स टू सिक्सटी टू, मैंने यहाँ पे फिल कर दिया। सिक्स थ्री के बाद क्या आता है, सिक्स फोर सिक्सटी फोर, तो मैंने यहाँ पे सिक्सटी फोर भी फिल कर दिया। अब हमें आगे लिखना है सिक्सटी फाइव, क्योंकि सिक्स फोर के बाद क्या आता है, सिक्स फाइव सिक्सटी फाइव, तो हमें पहले सिक्स लिखना है, then five, six five sixty five, है ना।
Six five sixty five. मैंने टू टाइम्स रिपीट किया। अब हमें क्या लिखना है? Six six sixty six. Six और एक और सिक्स, डबल सिक्स जब होंगे तो ये क्या कहलाते हैं? Six six sixty six. तो इस तरह से आप भी अपनी मैथ्स की कॉपी में इसे लिखकर कंप्लीट करोगे। पहले फिलअप और two times sixty five, two times sixty six, है ना? That's all for today बेटा। Bye bye and take care.